आज आप लोगों के लिए बिल्कुल गर्मा गर्म और करारी Aalu sooji poori और आलू की sookhi sabji का कॉम्बो लेकर आई हूँ। एकदम परफेक्ट है टिफ़िन के लिए। अगर आप ट्रेन में जा रहे हो तो टिफ़िन ले जाइए या फिर नाश्ते में तो ये लाजवाब लगती ही है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक कप भर के सूजी ले लिया है और जितना सूजी उतना ही एक कप भर के बिल्कुल गर्मा गर्म पानी डाल दीजिएगा इसमें। चला लीजिएगा, इसे ढाँक कर हम रख देंगे करीब पाँच मिनट के लिए। सूजी को ना हमें थोड़ी देर फूलने के लिए देना है। पाँच मिनट के बाद सूजी फूल चुकी है, उसके बाद मैंने यहाँ दो उबले आलू को कद्दूकस करके डाल लिया है। एक कप भर के मैंने यहाँ गेहूँ का आटा डाल लिया है। आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है कुटा हुआ लाल मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे इसमें अजवाइन और धनिया पत्ता। और बिना पानी डाले ना इसको गूँथ लीजिएगा, पानी का अगर ज़रूरत पड़े तो ही डालिएगा, वरना देख लीजिएगा पहले, थोड़ा सा ऑयल मिला लीजिएगा। और बिल्कुल ना इसको पूड़ी की तरह हमें इसका आटा गूँथ लेना है, बहुत गीला आटा इसका हमने नहीं गूँथना है। और गूँथ के जब ये तैयार हो जाएगा तो ढक के इसे रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और तब तक मैंने तेल को गर्म कर लिया है और आटा भी रेस्ट हो गया है। अब बना लेते हैं इसकी पूड़ी। तो छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लीजिएगा, चाहे तो सूखे आटे से बेल लीजिए, चाहे तो थोड़ा सा ऑयल लगा के बेल लीजिए। मैं यहाँ ऑयल लगा कर बेल रही हूँ। पूड़ी जैसे ही तैयार हो जाएगी इसको हमें सेकना है बिल्कुल गर्मा गर्म ऑयल में। जैसी गर्म गर्म ऑयल में डालेंगे ना ये मज़ेदार पूड़ी एकदम से फूल जाएगी। दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लीजिएगा, उसके बाद अच्छा सा कलर लगे आपको तो आप इसे निकाल लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं कि मैंने Aalu ki sookhi sabji कैसे बनाई है। तो एक छोटा चम्मच ऑयल डाल लिया है, थोड़ा सा डाल लिया है ज़ीरा, हींग और मैंने यहाँ पे दो से तीन लहसुन बारीक काट लिया, उससे छौंक लिया है। लहसुन को हल्का सा लाल करेंगे, उसके बाद डाल देंगे इसमें दो सूखी लाल मिर्च, आधा प्याज बारीक कटा हुआ मैंने डाल दिया है यहाँ पे। प्याज अच्छी तरह से जब लाल हो जाएगी ना तो इसमें मैंने दो उबले आलू जिसको मैंने मोटे टुकड़ों में काटा हुआ है वो डाल देंगे। आधा चम्मच डालेंगे नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाले का पाउडर और और आधा छोटा चम्मच ही मैंने यहाँ अमचूर पाउडर डाला है। अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद इसमें ना हम थोड़ा सा पानी का छींटा डालेंगे ताकि मसाले पक जाएं। उसके बाद इसे ढाँक देंगे करीब पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद हल्का सा आप जो मोटे आलू है ना उसको थोड़े थोड़े से आलू को मैश कर दीजिएगा, जिससे सब्ज़ी ना बहुत लाजवाब बनती है। अच्छे से चला लीजिएगा और ये लगभग तैयार हो गई है तो डाल दीजिएगा इसमें हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद चला लीजिएगा और ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है। वैसे तो इस कॉम्बो को मैंने नाश्ते के लिए बनाया है, लेकिन मुझे विश्वास है आप एक बार इस कॉम्बो को ट्राई कर लेंगे ना तो आप लंच डिनर कभी भी इसे बना के खाएंगे। बस गर्मा गर्म पूड़ी सेकिए आप, प्लेट में डालिए Aalu ki sabji और गर्मा गर्म पूड़ी, अचार ले लीजिए, प्याज ले लीजिए, क्या लगती है फ्रेंड्स, ये बहुत यमी लगती है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।